Hello everyone, welcome to Champak news channel. और दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Debina bonnerjee से जुड़ी बड़ी खबर के बारे में। सो दोस्तों, जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। हाल ही में खबर सामने आई है कि Debina bonnerjee दूसरी बार प्रेग्नेंट हो चुकी हैं। जी हाँ, ये चीज़ उन्होंने खुद ने रिवील करी है सोशल मीडिया के थ्रू। हाल ही में वह कुछ समय पहले प्रेग्नेंट हुई थी, लेकिन अब वह दूसरी बार प्रेग्नेंट हो चुकी है। लेकिन इसमें आश्चर्य की न्यूज़ क्या है वो हम आपको बताएंगे। दरअसल हुआ यूं था कि पहले जब इनकी रिपोर्ट आई थी तो उसमें ये आया था कि ये नेचुरली प्रेग्नेंट नहीं हो सकती, इनको कुछ दिक्कत है, जिसके चलते इन्होंने पाँच साल तक लगातार कोशिश करी, लेकिन ये प्रेग्नेंट नहीं हो पाई। इन्होंने दो बार आईवीएफ ट्राई करा और तीन बार आईयूआई ट्राई करा, लेकिन उससे कोई रिजल्ट नहीं निकला। लेकिन जब ये प्रेग्नेंट हुई तो ये नेचुरली हुआ। रिपोर्ट में आया था इससे पहले कि ये नेचुरली ऐसा नहीं कर सकती, इनकी इनकी बॉडी के अंदर वो क्षमता नहीं है। लेकिन जब नेचुरली हुआ तो ये बहुत ज़्यादा खुश हुई और इनके पति गुरमीत चौधरी भी बहुत ज़्यादा खुश हुए। लेकिन जब इनकी सेकंड प्रेगनेंसी के बारे में सामने आया तो ये बहुत ज़्यादा घबरा गई थी। ऐसा क्यों हुआ वो मैं आपको बताता हूँ। क्योंकि इनको ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई थी और वह ब्लीडिंग करीब तीन महीने तक चलती रही। जब इन्होंने गूगल पे उस चीज़ के बारे में सर्च करा तो उसमें आया कि ऐसा मिसकैरेज के टाइम पे होता है। और जब इन्होंने उस चीज़ का टेस्ट करवाया तो उसके अंदर लगातार क्लॉट दिखा रहा था कि इनके अंदर कोई क्लॉट है जिसके कारण ब्लीडिंग हो रही है। लेकिन बाद में इन्हें पता चला कि ये दूसरी बार प्रेग्नेंट है। सो इस चीज़ की खुशी भी उन्होंने सोशल मीडिया के थ्रू जाहिर करी। सो दोस्तों, आपका इस न्यूज़ पे क्या कहना है मुझे comment सेक्शन में बताएं और इसी टाइप का और कंटेंट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, इन वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much.